हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहाँ भी होंगे स्वस्थ और मस्त होंगे और लगातार मेरी वीडियो के साथ बने होंगे। तो गाइज यहाँ पर मैं अंश को मालिश कर रही हूँ, तेल अजवाइन लहसुन पका के ले आई हूँ, तो इसको मतलब मैं मालिश कर देती हूँ। और इसका फिलहाल में तबीयत ख़राब था और ठंडी लग गया था, डॉक्टर ने बोला इसको ठंडी लगा है, तो फिर मैं इसको मालिश कर दी हूँ तेल से और छोटे से हाफ पैंट पहना दी हूँ। और इसको दवाई पिला दूँगी जो उल्टी वाली दवाई है, पहले उल्टी वाली दवाई पिला देती हूँ, दस पंद्रह मिनट के बाद ये खेलेगा, फिर मैं इसको ये बुखार के दवा पिला दूँगी। और मैं इसको सॉक्स पहना दी हूँ क्योंकि ये ना चप्पल इधर उधर फेंक देता है तो दिक्कत होता है, क्योंकि ठंडी पैर से ही खींचता है। तो फिर मैं इसको सॉक्स पहनाकर बोली कि जाओ तुम खेलो, और धूप आ गया है अच्छा खासा। फिर मैं इसके बाद में ईसा के तेल लगा रही हूँ अपनी बेटी को, और इसको भी अच्छे से मालिश कर कर। और ये बोल रही थी ना कि मम्मा मुझे गोदी नहीं उठा के खिलाओगी, तो फिर मैं बोली कि तुम भारी हो, मेरे से गोदी नहीं उठोगी। तो फिर मैं ऐसी ही इसको खिला रही थी और बोल रही थी कि मम्मी मैं ही ज़्यादा तुम्हारा काम करती हूँ, जो कुछ कहती हूँ मैं ही करती हूँ। तो फिर मैं वही उस एक को खिलाकर उसको बोली बाबू थोड़ा सा जाओ मटर लेके आओ, कल रात में हस्बैंड जी मटर लाए थे थैला में, वैसे ही रखा हुआ था। तो फिर मैं इसको बोली कि अब मटर और थैला ले के आओ, तो ये मटर वाले थैला और ये एक थाली लेके आ गई है और साथ में भी छिलवा रही है, मैं भी छिल रही हूँ। और छोटे मोटे काम ना सिया का कह दो तो कर देती है। और सिया का ईसा भी स्कूल का नाम है, घर के नाम सिया है, तो हम सिया भी बोलते हैं और ईसा भी बोलते हैं। तो हम तीनों बैठकर यहाँ पर मटर छील लेंगे। और अंश भी इसी में बैठा है, मस्ती कर रहा है, कुछ दांत से छिल रहा है, कुछ हाथ से छिल रहा है, इसका यही काम है। सो गाइज मटर छिला गया है और इतना सारा मटर हुआ है बड़े वाले थाली में, एक थाली। और मैं इसको छीलकर दाने को रख दी हूँ। और मैं जो छिलका है ना इसको मैं गाय को डालूँगी, यहाँ पर गाय आती रहती है, तो मैं जब देखूँगी कि गाय आई है तो उसको ले जाकर डाल दूँगी तो वो खा जाएगी, कचरे के डब्बा में नहीं डालूँगी, इसीलिए थैला के ऊपर मैं छिलका रखी हूँ। और मटर छिला गया था, उसके बाद मैं सिया को बोली कि तुम ड्राइंग कर लो, इसका ड्राइंग वाला बुक था, तो फिर मैं बोली कि चलो तुम ड्राइंग कर लो। और ये ना वहाँ जो हम कर्नाटक में रहते थे उसी समय उसका स्कूल का था, तो ये पूरा नहीं हो पाया था, तो मैं अभी आज ही निकाल के इसको दी थी कि तुम ड्राइंग कर लो, तो ये करेगी। और नहीं इधर उधर भागने से अच्छा है कि अपना कुछ कर ले, तो ये ड्राइंग कर रही है बैठकर। गाइज मटर छिला गया है तो मैं ये दोनों को लेके आ गई हूँ हॉल में, और मैं ये दोनों को खाना खिला रही हूँ। और मैं चावल नहीं खिला रही हूँ, दोपहर का टाइम है, लंच करा रही हूँ, तो दोनों को रोटी ही खिला रही हूँ। और मैं दोनों को बैठ कर खिला दूँगी तो खा लेंगे, नहीं तो अंश क्या है ना अभी तबीयत ठीक नहीं है तो खाना पसंद नहीं करता है। बाकी सिया के साथ में ये दोनों को खिलाऊंगी ना एक साथ बैठा कर तो ये खा लेंगे। तो सिया को भी खिला रही हूँ और अंश को भी खिलाई हूँ, एक ही थाली में दोनों को खाना ले ली हूँ अलग अलग साइड में करके। तो ये दोनों को खाना खिला रही थी तो गाइज तब तक दूध आ गए थे, दूध वाले भैया, तो मैं नीचे जा रही हूँ दूध लेने। और मेरा गेट बंद रहता है अंदर से, मैं अंदर से गेट बंद करके रखती हूँ।
मैं कहीं छत पर बैठी हूँ, किधर भी हूँ, जैसे अंदर वाले बंद कर देते हैं ना तो पीछे से नहीं खुलता है। और मतलब एक एक मतलब चिटकीली है जो पीछे से भी खुल जाता है और अंदर से भी खुल जाता है। तो फिर मैं अंदर वाले बंद करके रखती हूँ कि कोई पीछे से ना खोले। तो गाइज अभी मैं छत पर आ गई हूँ दूध लेके। गाइज जो आज दूध लेके आई हूँ ना नीचे से, उसको उबलने के लिए रख दी हूँ। और पहले वाला भी दूध बचा हुआ था, क्योंकि बच्चे लोग का तबीयत ठीक नहीं है तो दूध पीना पसंद नहीं कर रहे हैं। तो मैं सोच रही हूँ कल एक जनवरी है तो कुछ बना दूँगी। और आज है इकतीस दिसंबर, तो वही जो पहले वाला दूध था उसका मलाई उतार दी हूँ, वही आज यूज होगा। और आज वाला जो दूध है वो दो के जी है, वो मैं उबाल कर रख दूँगी। कल कुछ बनाना होगा तो बनाऊँगी, देखती हूँ हस्बैंड जी क्या बोलते हैं। और मैं यहाँ पर फिर लंच वाले बर्तन था सब तो धोने लगी, जल्दी से लंच वाले बर्तन धोऊंगी और उसके बाद मैं बच्चे लोग को सुलाने की कोशिश करूँगी, क्योंकि सिया ना पाँच बजे तक ट्यूशन जाती है। तो ये एक मिनी डस्टबिन है जिसको यहीं पर मैं रखती हूँ। तो इसमें से जो जूठा कठा था सब मैं अब बाहर एक डब्बा रखी हूँ उसमें जाकर डालाई हूँ। और जो ये डब्बा था इसको मैं अच्छे से धो डाली हूँ और धोकर पलट के रख दी हूँ कि पानी इसका गर जाए। सो गाइज अभी हम बेडरूम में आ गए हैं और ये दोनों बच्चे को लेके आई हूँ कि ये दोनों को मैं सुलाऊँगी। और सिया को थोड़ा देर के बाद मैं उठा दूँगी क्योंकि मुझे होमवर्क कराना है, इसका पूरा कंप्लीट होमवर्क नहीं हुआ है। पाँच बजे के लगभग ये ट्यूशन जाती है। तो फिर मैं यहाँ पर रूम हीटर लगा दी हूँ कि थोड़ा सा मतलब ये दोनों खाना खाए हैं तो हाथ पैर गर्म हो जाए, उसके बाद मैं ब्लैंकेट में ये दोनों को उड़ा कर सुलाऊंगी। तो यहाँ पर ये जो रूम हीटर है इसको लगा दी हूँ और अंश भी खेल रहा है और सिया भी है, और दोनों को सॉक्स उतार दी हूँ कि आराम से ये दोनों पैर सेक ले। और मैं भी बैठकर थोड़ा देर बैठूंगी ये दोनों लोग के साथ, उसके बाद सुलाऊंगी, क्योंकि ये लोग को ना बहुत मशक्क़त करना पड़ता है सुलाने के लिए भी, क्योंकि बहुत आराम से कोई काम नहीं करते हैं ये लोग। तो वही ये दोनों के लिए हीटर लगाई हूँ और मैं भी आकर ये लोग के साथ बैठूंगी, ये बैठकर फिर ब्लैंकेट ओढ़कर ये दोनों सोएंगे। थोड़ा देर मैं भी ये लोग के साथ लेटूंगी कि मैं जब से नहीं लेटूंगी ना तब से ये लोग नहीं सोएंगे। तो यहाँ पर मैं भी आ गई हूँ ये लोग के साथ बैठने।
गाइज अंश सो गया है और मैं एक चूल्हे पर कढ़ाई रखी हूँ जिसमें करुआ तेल डाली हूँ और एक तरफ चाय चढ़ाई हूँ। तो दूध में उबाल आ गया था तो चाय पत्ती डाल दी हूँ, चाय डाल चीनी डाल दी हूँ। और उसके बाद मैं कढ़ाई भी गर्म हो गया है तेल, तो जीरा डाली हूँ और हरा मिर्चा को बीच से तीन चार टुकड़े कर ली थी वो डाली हूँ। उसके बाद करी पत्ता खूब सारा डाली हूँ और करी पत्ता चटक गया है तो ये मैं आगे आप लोग वीडियो में देखे होंगे मटर छील रही थी तो मटर डाल दी हूँ और मटर को डालकर अच्छे से भूनूंगी। और मटर ना जब भूनते हैं तो बहुत ज़्यादा मतलब उड़ता है, छींटा पड़ता है। और सिया बाथरूम गई थी तो वो आ रही थी किचन में, देखी कि मम्मी मोबाइल लगाई है तो भग गई।
और यहाँ पर मैं नमक डाल दी हूँ। नमक डालने के बाद मैं मसाला भी डाल दी हूँ, जीरा भुना हुआ पाउडर और हल्दी पाउडर। और उसके बाद मैं ये चूरा डाल दी हूँ। हम लोग तो इसको चूरा ही बोलते हैं, कोई कोई लोग पोहा भी बोलते हैं, हम लोग ज़्यादातर चूरा ही बोलते हैं, तो मुँह से चूरा ही निकल रहा है। तो गाइस ये देख सकते हैं मेरा चूरा भुना गया है और एक साइड में चाय भी बन के रेडी है। तो चाय निकाल लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं चूरा निकालूंगी। मैं अभी अपने लिए निकाल रही हूँ और सिया आएगी ना तो फिर उसके लिए भी निकाल कर दे दूँगी। ये देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है ना चूरा भुना हुआ। और ये चाय, ये शाम के मेरा नाश्ता है। और गाइज मैं दोपहर में लंच नहीं की थी क्योंकि ठंडी में मन ही नहीं करता है, भर पेट नाश्ता कर लेते हैं ना तो लंच करने का पता नहीं क्यों। अच्छे से मैं नाश्ता कर ली थी तो फिर दोपहर में खाने का मन नहीं कर रहा था और अभी अभी मतलब हल्का हल्का भूख लग रहा था, तो मैं सोची चाय तो शाम में पीती हूँ, थोड़ा सा चूरा भून लेती हूँ, चूरा भून कर खा लेती हूँ। और हस्बैंड जी के लिए भी ढक दी हूँ, अंश के भी ढक दी हूँ। और सिया भी चूरा खा ली है और सिया ना यहीं पर बैठ के खाई थी और तो चूरा थोड़ा बहुत गिरा दी है, तो मैं सोची चलो शाम के झाड़ू भी लगा देती हूँ। और हर घर तो गंदा नहीं होता है, ये वाले रूम ना ज़्यादा गंदा होता है और सब रूम इतना गंदा नहीं होता है क्योंकि यहीं पर बच्चे बैठ के खाते हैं। और सिया अभी अभी चूरा भुना हुआ खाई है ना तो थोड़ा बहुत चूरा गिरा दी थी, तो मैं झाड़ू लगा लूँगी, उसके बाद मैं जाऊँगी कपड़ा उठाने, क्योंकि कपड़ा भी शाम के टाइम हो गया है और कपड़ा सूख गया होगा। तो ये देखिए सारे कपड़े सूख गए हैं, तो इसको उतार लेती हूँ और उतार कर अंदर ले आऊँगी। ये सारे कपड़े को फोल्ड करूँगी गाइज और मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे से वीडियो के साथ गाइज। तो एडवांस में आप लोग को हैप्पी न्यू ईयर। कल है एक जनवरी, आज है इकतीस दिसंबर गाइज। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ईयर में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज। अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, खुश रहिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।